ध्यान का अर्थ होता है स्वयं को पूरा पूरा अस्तित्व की गोद में छोड़ देना, जैसे अब आप हैं ही नहीं।
अगला क्वेश्चन गुरुजी अमन जायसवाल जी की तरफ से है। मैं 2019 से ध्यान कर रहा हूँ, अभी तक हृदय में प्रकाश पुंज को नहीं देख पाया हूँ।
बहुत सौभाग्यशाली हैं अमन जी कि आप 2019 से निरंतर ध्यान का अभ्यास कर रहे हैं और आपके प्रश्न से साफ लगता है कि आप हृदय केंद्र पर ध्यान करते हैं और आपकी पीड़ा है कि अभी हृदय केंद्र पर प्रकाश पुंज आपको अनुभव नहीं हो सका। इस संबंध में आपको सबसे महत्वपूर्ण बात यही कहना चाहता हूं कि एक घंटे आप ध्यान करते हैं, इतना ही पर्याप्त है। एक घंटा आप ध्यान के नाम पर बैठ रहे हैं, आप बैठना जारी रखें और कुछ भी देखने, प्रकाश पुंज को देखने की, प्रकाश पुंज को खोजने की, प्रकाश पुंज को पाने की आकांक्षा को छोड़ दें। जैसे ही आप कुछ देखने, पाने, पहुंचने की आकांक्षा करते हैं, वैसे ही ध्यान का उल्टा होने लगता है आपके शरीर। ध्यान का अर्थ होता है स्वयं को पूरा पूरा अस्तित्व की गोद में छोड़ देना, जैसे अब आप हैं ही नहीं, ना आप शरीर से कुछ कर रहे हैं, ना मन से कुछ कर रहे हैं, और आपने बंद आंखों से ध्यान का रुख हृदय की ओर कर दिया है। अब जो होता है वो उसकी मर्जी पर छोड़ दीजिए, sadhguru की मर्जी पर छोड़ दीजिए। अगर आप इतना करते हैं तब तो समझिए कि आपका ध्यान पूरा पूरा हो रहा है, लेकिन अभी तो आप प्रकाश पुंज को देखने की लालसा में भरे हुए हैं। अब आपका माइंड, आपका मन प्रकाश पुंज को खोज रहा है, वो ध्यान में उतर ही नहीं पा रहा है। ध्यान का अर्थ है मन का पूरा पूरा गायब हो जाना। जब मन नहीं रह जाता, जब मन विसर्जित हो जाता है, तब जो उपलब्ध होता है उसे हम कहते हैं ध्यान की अवस्था में होना। और अगर मन लगातार प्रकाश पुंज को देखने की चाह में ताक रहा है, बैठा हुआ है आपके भीतर, वो जो मन प्रकाश पुंज की चाह में बैठा हुआ है वो ध्यान में बाधा बन रहा है, इसलिए उसी को हटा दो आपका काम हंड्रेड परसेंट तत्काल पूरा हो जाएगा। मन की मौत का नाम है ध्यान, और मन जब तक जिंदा है तब तक ध्यान नहीं हो सकता है। मन की इस चाह के विसर्जित होते ही ध्यान का फूल आपके भीतर खिलने लगेगा। बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत आशीर्वाद। Thank you so much.